दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सुशील मोदी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Modi Infotech. दोस्तों अगर आप AePS संचालक हैं और लगभग तीन चार साल से अगर आप काम कर रहे हैं तो बैंकों की NPCI की जो लिमिट है उसके कारण आपका बहुत सारा बिजनेस प्रभावित हुआ है। पहले आप बहुत अच्छा ट्रांजैक्शन कर पाते थे, नंबर ऑफ़ ट्रांजैक्शन ज़्यादा कर पाते थे, लेकिन समय समय पर बैंकों ने जो बीच बीच में उनके साथ कुछ फ्रॉड हुए और उनके अपने kiosk जो हैं उनका बिजनेस कम हुआ, तो बैंकों ने इस पर लिमिट लगा दी और कई बैंकों का तो महीने में एक ही बार ट्रांजैक्शन होता है, कई बैंक का चार बार होता है, कुछ ने तो AePS ट्रांजैक्शन बंद करके ही रखा हुआ है। और ये सारा का जो सारा है ये गवर्न करती है NPCI, national payment corporation of India. अब आपके लिए एक अच्छी खबर हो सकती है, NPCI ने 2 नवंबर 2023 को सभी बैंकों को एक एडवाइजरी जारी की गई है और इसके लिए उन्होंने सभी बैंकों को निर्देशित किया है कि वो अपने कस्टमर को मिनिमम पाँच ट्रांजैक्शन प्रति माह अलाउ करें। और प्रति माह अलाउ करने का यहाँ पर मतलब है कि यहाँ पर उनको प्रति ट्रांजैक्शन दस हज़ार रुपये और पाँच ट्रांजैक्शन मतलब पचास हज़ार रुपये तक की निकासी अलाउ करें AEPS Aadhaar enable payment system के माध्यम से। यदि सभी बैंक इस समय सीमा पर जो कि 30 नवंबर 2023 दी गई है, यदि इस पर सभी बैंक इम्प्लीमेंट कर लेंगे तो आपके लिए आने वाला समय अच्छी इनकम के लिए हो सकता है, क्योंकि आप नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। और यदि सारे बैंकों ने ये बात मान के अपने जो बंद किए ट्रांजैक्शन चालू कर दिए, जैसे bank of baroda बंद करके रखा हुआ है, सेंट्रल bank of India बंद करके रखा हुआ है, ऐसे कई और बैंक भी हैं जिन्होंने बंद करके रखा है, यदि सारे बैंक इस बात को मान लेते हैं, एडवाइजरी को लागू कर देते हैं, तो आपका बिजनेस वापस बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर वीडियो देखने के लिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सबूत मांगेंगे, प्रूफ मांगते हैं कि ऐसा क्या कोई एडवाइजरी जारी हुई है। तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में NPCI के सर्कुलर की लिंक दी है, पीडीएफ का फॉर्मेट है, जिसका हिंदी अनुवाद मैं आपको वीडियो के रूप में यहाँ पर बता रहा हूँ। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो अपडेट आपको पसंद आया होगा। यदि आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि AePS से संबंधित विश्वसनीय इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का भी प्रयास करें और आने वाली दिवाली की आपको एडवांस में शुभकामनाएं। आने वाला वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, आपका व्यापार दिन दुगना रात चौगुना बढ़े, ऐसी हम कामना करते हैं। आपका हमारा साथ, आपका स्नेह बना रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। वंदे मातरम, जय हिंद।